So hey guys, welcome back to banking 101 tips. मेरा नाम है विक्रमादित्य और आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ sukanya samriddhi account का सबसे बड़ा बिगेस्ट अपडेट ऑफ 2022। तो ये सबसे बड़ा अपडेट ये है कि इसमें 5 नियम ऐसे हैं जो बदले हैं। तो ये कौन कौन से हैं, इसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो चलिए वन बाय वन शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कई सारे पेरेंट्स को ये कंप्लेंट था कि कई बार ऐसा होता है कि वो अकाउंट में पैसे जमा नहीं करते, भूल जाते हैं, कुछ भी होता है। तो आप सोचोगे कि साल में एक बार तो भी कैसे कोई भूल सकता है, साल में एक बार कोई कोई कैसे भूल सकता है। तो होता है, कई सारे बार होता है, कई सारे कस्टमर्स भूल जाते हैं। तो उस केस में होता यह है कि वो जो अकाउंट है वो इरेगुलर हो जाता है। तो इसमें जो है इसे रेगुलर करने के लिए पेनल्टी लगती है। तो ये पेनल्टी आपको आपके सेविंग अकाउंट में से ही देनी पड़ती है। पेनल्टी क्या 50 रुपये साल का ऐसा पेनल्टी लगता है। जितने साल इरेगुलर रहेगा उतने साल का पेनल्टी लगता है। ये जो रूल था sukanya yojana में, तो ये रूल जो है ये चेंज हो गया है। अब आप एक भी अगर ट्रांजैक्शन नहीं करते हो, एक भी बार अगर पैसे नहीं भरते हो साल में, तो भी आपका जो अकाउंट है वो डिफ़ॉल्ट नहीं होता है। अकाउंट अब नहीं होगा डिफ़ॉल्ट। देखिए यहाँ पे पेपर कटिंग है मेरे पास, यहाँ पे क्या लिखा है, sukanya samriddhi yojana में हर साल खाते में कम से कम 250 रुपये और अधिकतम 1.5 लाख रुपए जमा करना अनिवार्य था। अगर कोई शख्स किसी साल सुकन्या खाते में न्यूनतम रकम जमा नहीं कर पाया तो उसका खाता डिफ़ॉल्ट हो जाता था। अब ऐसा नहीं होगा। नए नियम के मुताबिक न्यूनतम राशि जमा नहीं करने पर भी खाता डिफ़ॉल्ट घोषित नहीं होगा। अकाउंट को फिर से एक्टिव न कराने पर मैच्योर होने तक खाते में जमा राशि पर लागू दर से ब्याज मिलता रहेगा। मतलब जितना भी आपका अमाउंट है आपके sukanya account में, उस पर आपको ब्याज मिलता रहेगा, वो डिफ़ॉल्ट नहीं होगा। ये अच्छा एक इनिशिएटिव है गवर्नमेंट की तरफ से। दूसरा जो रूल है जो चेंज हुआ है, अब तीसरी बेटी के नाम पर भी खाता खोल सकोगे। तो अभी ये उसमें अभी देखिए कैच कैसा है कि sukanya samriddhi yojana के तहत पहले 2 बेटियों को अकाउंट खुलवाने पर इनकम टैक्स कानून के सेक्शन 80C के तहत टैक्स छूट का प्रावधान था। तीसरी बेटी के लिए यह छूट नहीं दी गई थी। नए नियम के मुताबिक अगर एक बेटी के बाद अगली 2 जुड़वा बेटियां पैदा होती है तो इन जुड़वा बेटियों के लिए भी सुकन्या खाता खोला जा सकता है और उस पर टैक्स छूट का लाभ लिया जा सकता है। मतलब अब पहली बेटी है और दूसरी टाइम अगर ट्विन हो जाता है तो तीनों बेटियों के लिए सुकन्या खाता ओपन कर सकते हैं, तीनों के लिए टैक्स रिबेट ले सकते हैं। तो ये है दूसरा रूल जो चेंज हुआ है। तीसरा रूल क्या चेंज हुआ है, वित्त वर्ष के आखिर में ब्याज।
तो मतलब sukanya samriddhi yojana के नए नियमों के मुताबिक sukanya account पर ब्याज अब वित्त वर्ष के आखिर में जमा किया जाएगा। साथ ही खाते में गलत तरीके से जमा किए गए ब्याज को वापस करने का नियम भी खत्म कर दिया है। मतलब जो गलती से अगर ज़्यादा ब्याज वगैरह जमा हो जाता था तो उसे वापस लेते थे, तो वो अभी वापस नहीं ले पाएंगे। जो भी ब्याज आ गया आ गया, अभी वो पैसा आपका। तो ये अच्छा नियम है। चौथा जो नियम है, अकाउंट बंद करना हुआ आसान। अब आसान कैसा हुआ है तो ये देखते हैं। sukanya samriddhi yojana का अकाउंट बंद करना अब पहले से कहीं ज़्यादा आसान हो गया है। नए नियम के मुताबिक खाता धारक को गंभीर बीमारी होने पर भी sukanya account को बंद किया जा सकता है। इससे पहले sukanya account होल्डर की मृत्यु होने या शादी के बाद उसका पता बदल जाने पर ही खाता बंद किया जाता था। खाता धारक को गंभीर बीमारी होने पर भी, अभी खाता धारक यहाँ पर देखिए कौन है, जो लड़की है वो और उनके पेरेंट्स, क्योंकि वो गार्डियन है, ठीक है। तो ये इनको गंभीर बीमारी होने पर भी खाता बंद किया जा सकता है। इसमें मुझे एक थोड़ा सा डाउट आ रहा है कि इसमें अगर पेरेंट की गंभीर बीमारी होंगी तो भी क्या बंद कर सकेंगे सुकन्या खाता। तो ये जो पॉइंट है मैं आने वाले वीडियो में क्लियर करूँगा जब मुझे मिलता है। तो तब तक के लिए तो हम ये रूल देख लेते हैं। ये हो गया चौथा रूल। पांचवा रूल क्या बोलता है, 18 साल का होने पर अकाउंट ऑपरेट। मतलब sukanya yojana के नए नियम के मुताबिक अब अकाउंट होल्डर के 18 साल का हो जाने के बाद ही उसे अकाउंट ऑपरेट करने का अधिकार मिल सकेगा। इससे पहले सुकन्या खाता के 10 साल पूरे होने पर अकाउंट होल्डर को इसे ऑपरेट करने का अधिकार मिल जाता था। मतलब कई बार होता है ना, जो माइनर बच्चे होते हैं 10 साल से छोटे, तो उनके साथ जॉइंट अकाउंट खुलता है। 10 साल से ऊपर हो जाते हैं तो वो खुद ही अपना अकाउंट जो है वो ऑपरेट कर सकते हैं। बट अभी इसमें क्या बोला है कि 18 साल होने के बाद ही आपको वो अकाउंट ऑपरेट करने का मौका मिलेगा, मतलब अधिकार मिलेगा। तो ये थे sukanya samriddhi yojana के जो 5 बड़े बदलाव। तो इन पांचों नियमों के बारे में मैंने आपको बताया। आपको अगर ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।